Hello everyone, welcome to my cooking lunch blog. I hope all of you are doing well. आज मैं lunch box के लिए बनाने जा रही हूँ दाल चावल। ये सभी के घरों में बनाई जाती है। आज मैं वही recipe बना रही हूँ, लेकिन थोड़ा हटकर, जिसे आप बहुत ही पसंद करेंगे। साथ में एक नए तरह से bhindi की सब्ज़ी, यकीन कीजिए आपको भी bhindi से प्यार हो जाए। इस दाल की recipe बनाने के लिए मैंने एक चौथाई कटोरी लाल मसूर की दाल ली है और तीन चौथाई कटोरी मूंग धुली ली है। दोनों दालों को एक बाउल में मिक्स करें और इसे वॉश करेंगे तीन से चार बारी ताकि इनकी गंदगी अच्छे से हट जाए। और फिर इसे फ़िल्टर वाले पानी से मैंने वॉश करके अब मैं इसे डायरेक्ट कुकर में बॉईल होने के लिए डालूँगी। इस दाल को भिगोना नहीं है। गैस के चूल्हे पर रखें कुकर और कुकर में अब हम ऐड करेंगे ये धुली हुई दाल। अब हम इसमें डालेंगे एक मोटी इलायची, दो लौंग, नमक स्वाद अनुसार, हल्दी आधा छोटा चम्मच, घी एक चम्मच। ये इसलिए डाला जाता है घी, जब ये कुकर विसल मारेगा तो पानी बाहर नहीं निकलेगा और कुकर भी गंदा नहीं होगा। साथ में एक तेज पत्ता, साथ में डालेंगे पानी जिसमें दाल बढ़िया से उबल जाए। इस तरह से डालने से इस दाल में एक अलग ही फ्लेवर आता है। जैसे हम ढाबों पे खाते हैं ना, जब हम बाहर जाते हैं, सेम फ्लेवर आपको मिलेगा। इस कुकर को कवर कर दें और इसे दो विसल देंगे मीडियम फ्लेम पर। अब मैं बनाने जा रही हूँ bhindi के लिए एक स्पेशल मसाला। इसके लिए गैस पर चढ़ाएं पैन और इसमें हम डालेंगे मूंगफली दाना चार बड़े चम्मच। इसे भूनना है, फ्लेम लो रखें, तेज़ फ्लेम पे ना भूनें। भूनने के बाद इसे हम एक प्लेट में पलट देंगे और सेम पैन में अब हम वाइट कलर के तिल को भूनेंगे। हमने वाइट तिल लिए हैं तीन बड़े चम्मच। इन्हें लो फ्लेम पे हल्का हल्का भूनना है। जिन्हें bhindi पसंद नहीं है या आनाकानी करते हैं खाने में, अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो वो bhindi बनाने की रोज़ डिमांड करेंगे आपसे। एक बार तो आप इसे ज़रूर बनाइए। तिल भुन जाने के बाद सेम पैन में हमने दो चम्मच बेसन लिया है। बेसन को भी हम लो फ्लेम पर हल्का हल्का भून लें। बेसन जब अच्छे से रोस्ट हो जाए तो उसे सेम प्लेट में ऐड कर देंगे और इन तीनों चीज़ों को हम अब ठंडा होने देंगे। ठंडा हो जाने के बाद ही इन्हें हम ग्राइंड करेंगे। bhindi की सब्ज़ी बनाने के लिए सबसे पहले अब हम bhindi को कट करेंगे। bhindi को मैंने पहले धो के अच्छे से सुखा दिया था और कपड़े से भी पोंछ दिया ताकि इसका पानी बिल्कुल सूख जाए। इसके बाद इसे आप कट करें। पाँच से छः bhindi को लाइन में अरेंज करें और एक ही साथ इनके हेड्स को कट करें। फिर उसे घुमा दें या रोटेट कर दें और उनकी टेल को थोड़ा सा कट कर लें। इससे bhindi जल्दी कट जाती है, टाइम भी बचता है। इसी तरह हम सारी bhindi के हेड और टेल रिमूव कर देंगे। दो विसल आने पर मैंने फ्लेम को ऑफ कर दिया है। अब उसे नेचुरली ठंडा होने देंगे। Jeera rice बनाने के लिए मैंने एक कटोरी बासमती rice लिया है। इसे दो से तीन बार पानी से धोने के बाद मैं इसे भिगो के रख दूंगी ताकि ये पंद्रह मिनट में भीग के तैयार हो जाए। भिगोने से चावल एक तो बहुत ही अच्छा बनता है, जल्द बनता है और एक एक दाना खिला खिला बनता है मोतियों की तरह। अब परांठों के लिए आटा गूंद लेते हैं। परात में अंदाजे से आटा लिया है, इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक, अजवाइन मसल के साथ में घी, जिससे कि ये परांठे सॉफ्ट बने रहते हैं। मिक्स कर ले हाथ की मदद से और अब थोड़ा थोड़ा पानी डालकर सेमी सॉफ्ट आटा गूंदेंगे। हमारे यहाँ पर परांठों को बहुत ही पसंद किया जाता है। जब हम आटा गूंदते हैं तो उसमें मुट्ठियाँ अच्छे से लगाएं, क्योंकि जब हम इसकी रोटियाँ बनाएंगे तो वो बहुत ही सॉफ्ट बनेगी। आटा गूंद जाने पर इसे हम ढककर 15 से 20 मिनट का रेस्ट देंगे। दाल का तड़का बनाने के लिए मैंने चॉपर में डाले हैं दो हरी मिर्च, पाँच दाने लहसुन के और एक इंच अदरक का टुकड़ा और अब इसे हम बारीक चॉप कर लेंगे। इसके बाद हमने एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है। एक मीडियम साइज़ के प्याज को मैं चॉपर की मदद से बारीक कट कर लूँगी। इससे मुझे दो फ़ायदे मिलते हैं, एक तो इवन कुकिंग हो जाती है और मेरा टाइम भी बच जाता है। ये देखिए प्याज चॉप होकर रेडी हो गया है। साथ में लिया है एक मीडियम साइज़ का टमाटर, इसे भी हम बारीक बारीक कट कर लेते हैं। अब बारी है भिंडी काटने की। भिंडी को हम बीच में से कट करेंगे और दो हिस्सों में स्लिट कर लेंगे और उसको फिर से एक बारी कट करेंगे, यानी कि एक भिंडी के हम चार टुकड़े करेंगे। अगर छोटी भिंडी है साइज़ में तो आप इसके सिर्फ दो टुकड़े करेंगे, डायरेक्ट बीच में से स्लिट करके। इस तरह से मैं सारी भिंडी को कट कर लूँगी। वज़न से ये भिंडी 500 ग्राम है। अब नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ चलते हैं। अब तैयार करेंगे भिंडी के लिए स्पेशल मसाला। भुनी हुई मूंगफली दाना, वाइट तिल और बेसन को डालेंगे मिक्सर जार में। साथ में डालेंगे और मसाले, one and half tablespoon Kashmiri लाल मिर्च पाउडर, वन टेबल स्पून धनिया पाउडर, हाफ टेबल स्पून हल्दी, सॉल्ट अकॉर्डिंग टू टेस्ट। का फ्लेवर और जायका बढ़ाने के लिए डालेंगे वन टीस्पून अदरक powder, half teaspoon garlic powder, one and half teaspoon onion powder, three four teaspoon amchur powder. अगर आपके पास अनियन, गार्लिक और जिंजर पाउडर नहीं है और अमचूर भी नहीं है तो आप इसकी जगह पाव भाजी मसाला डाल दीजिए, दो से तीन बड़े चम्मच। पाव भाजी मसाला डालने से थोड़ा फ्लेवर और टेस्ट में फ़र्क आता है, लेकिन ये भी बहुत बढ़िया लगता है क्योंकि मैंने इसको भी ट्राई किया हुआ है। मिक्सी जार को कवर करके इसका एक हम पाउडर बनाएंगे। ज़्यादा बारीक भी नहीं करना और मोटा दरदरा भी ना हो, जैसे कि हम वो गरम मसाला करते हैं, धनिया पाउडर करते हैं, उसी टाइप का। मिक्सी जार का कवर हटा के मैं आपको दिखा रही हूँ। देखिए इसकी रंगत सेम टू सेम आपका भी ऐसे ही बनेगा। इसमें एकदम ज़बरदस्त खुशबू आती है जब आप इसका कवर हटाते हैं। चलिए अब गैस का फ्लेम ऑन करते हैं और इस पे रखेंगे पैन और तैयार करेंगे तड़का दाल के लिए। पैन में अब डालेंगे दो चम्मच घी, क्योंकि घी का एक अपना ही फ्लेवर होता है। साथ में डालेंगे एक चम्मच ज़ीरा साबुत और हींग। हींग डालना इसमें ज़रूरी है, अगर आपको पसंद नहीं तो आप इसे स्किप कर दीजिए। जब दोनों थोड़ा सा तड़क जाएं तो इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ जिसको हमने चॉप किया था, सॉरी काटा नहीं था, चॉप किया था, अदरक, लहसुन और हरी मिर्च, उसे हम तड़का लेंगे एक मिनट तक, ज़्यादा नहीं, फ्लेम लो रखेंगे। अदरक, लहसुन और हरी मिर्च हल्की सी भुन जाने पर इसमें हम ऐड करेंगे एक मीडियम साइज़ का प्याज जिसको हमने बारीक चॉप किया था। अब इसे भी इस मसालों के साथ भूनेंगे हल्का गोल्डन होने तक। कुकर का प्रेशर नेचुरली ख़त्म हो चुका है। अब दाल को चेक कर लेते हैं, इसलिए इसका कवर हटाते हैं कुकर का। और ये देखिए दाल एकदम बढ़िया से बॉयल हो गई है जैसे हमें चाहिए। प्याज जो है ना वो हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे बारीक कटा हुआ टमाटर और इसको इसके साथ भूनेंगे बढ़िया से जब तक ये हल्का सा मैशी हो जाए। साथ में डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार थोड़ा सा, क्योंकि हमने दाल में भी नमक डाला था, ध्यान रखिए। और इसे थोड़ी देर पकने देंगे, फ्लेम लो, आप इसे कवर भी कर सकते हैं। गैस के चूल्हे पर मैंने कढ़ाई रखी है। अब इसमें मैंने डाले थे तीन से चार बड़े चम्मच तेल। तेल जब गर्म हो जाता है तो आप इसमें एक चम्मच भरकर जीरा डाल दीजिए और जीरा जैसे ही तड़कने लगे इसमें डालेंगे तीन हरी मिर्च जिसको मैंने बीच में से स्लिट करके डाला है, उसे बीस से तीस सेकंड के लिए भूनेंगे और उसके बाद हम डालेंगे कटी हुई अपनी भिंडी। मिक्स करें, फ्लेम लो मीडियम, और इसे कवर कर देंगे और इसे पकने देंगे जब तक ये 80% तक कुक हो जाए। बीच-बीच में आप एक दो बारी इसे चला दीजिएगा ताकि भिंडी तले पे ना लगे। भिंडी को कवर कर दें और इसे पकने देते हैं सात से आठ मिनट के लिए, फ्लेम लो मीडियम। जब तक भिंडी बन रही है साथ के साथ हम चावल भी बना लेते हैं। इसके लिए हमने गैस को ऑन किया, उस पर पैन रखा। पैन में डालेंगे दो बड़े चम्मच घी। घी को गर्म होने दें और फ्लेम को रखेंगे लो। इसी बीच मैं भिंडी को भी चला देती हूँ ताकि वो तले पे ना लगे। अब डालेंगे इसमें ज़ीरा एक छोटा चम्मच, साथ में दालचीनी का एक टुकड़ा, एक तेज पत्ता और दो साबुत काली मिर्च। जीरा भुनने पर ऐड करेंगे rice जिन्हें भिगो के रखा था और पानी निकाल दिया है। इसे भूनेंगे एक से डेढ़ मिनट के लिए। अब इसमें डालेंगे नमक आधा छोटा चम्मच। मिक्स कर दें और इसे आधे सेकंड के लिए और भून लेंगे। अब इसमें डालेंगे पानी। मैंने यहाँ पे एक कटोरी चावल लिया था, इसलिए मैं यहाँ पर दो कटोरी पानी डाल रही हूँ। मिक्स कर दें और इसे कवर कर दें। जैसे ही इसमें बॉयल आता है फ्लेम को लो कर दें और इसे पकने देंगे लो फ्लेम पर। चलिए अब तड़का चेक कर लेते हैं। तड़का एकदम बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे बॉइल्ड की हुई दाल। इसे मिक्स करें अच्छे से और इसे कवर कर दें और इसे पकने देंगे पाँच मिनट के लिए फ्लेम लो। ऐसा करने से जितने भी फ्लेवर्स हैं तड़के के वो दाल में समा जाएँगे। तीन मिनट हो चुके हैं, इसका कवर हटाते हैं। अब इसमें ऐड कर देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। मिक्स कर दें और इसे कवर कर दें।
इसे पकने देंगे सिर्फ दो मिनट के लिए और उसके बाद फ्लेम ऑफ कर दीजिएगा। भिंडी भी तकरीबन 80 परसेंट तक पक चुकी है। इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक, क्योंकि नमक हमने मसाले में भी डाला हुआ है, और डालेंगे चार से पाँच बड़े चम्मच मसाला जिसे हमने रोस्ट करके तैयार किया था। मिक्स करें। आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए, बाद में आप भूल जाते हैं, लाइक नहीं करते हैं। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से मुझे बहुत ही ज़्यादा खुशी मिलती है। rice भी बनकर तैयार हो गया है। अब लास्ट में हम इसमें हरा धनिया बारीक कटा हुआ स्प्रिंकल कर देंगे, मिक्स कर दें, इसे कवर करके फ्लेम को ऑफ कर दीजिएगा। भिंडी बनाने के बाद जो भी मसाला बच जाता है आप इसे एयर टाइट बॉटल में रख सकते हैं और ये दो महीने तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता। इसे आप किसी भी ड्राई सब्ज़ी में यूज़ कर सकते हैं। इसका एक अपना ही फ्लेवर है और बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है जब सब्ज़ी बनकर तैयार होती है। अब मैं साथ के साथ परांठे बना लेती हूँ। यहाँ पर मैं ट्रायंगल वाले परांठे बना रही हूँ, ये बहुत ही अच्छे लगते हैं। परांठों को अलटते पलटते सेक लें, इन्हें घी लगाकर क्रिस्पी कर लें। ब्राउन स्पॉट आ जाएं तो paratha बनके तैयार है। इसी तरह बाकी परांठे भी हम तैयार कर लेंगे। इधर भिंडी भी बनके तैयार हो गई है, मैंने फ्लेम को ऑफ कर दिया है। इसी तरह दूसरा paratha भी बनकर तैयार हो गया है। अब जल्दी से लंच को पैक कर लेते हैं। कैसी लगी आज की recipe कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ये सभी कुछ टेस्टी है और हेल्दी है, ट्राई ज़रूर कीजिएगा। मुझे पर्सनली दाल चावल बहुत ही पसंद है और साथ में भिंडी हो जाए तो क्या कहना, सोने पे सुहागा। इस भिंडी की recipe को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ना खाने वाले भी आपसे रोज़ बनवाएं। कैसी लगी मेरी recipe ज़रूर बताइएगा और कहाँ से देखते हैं आप लोग मुझे ये भी बताइएगा। परांठों को मैंने बटर पेपर में रैप किया है। फ्रेंड्स, मेरे मोटिवेशन के लिए वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।